वीडियो में हम लोग कंसाइज मैथमेटिक्स का chapter five quadratic equation का एक्सरसाइज नंबर जो फाइव बी दिया हुआ है ये हम लोग आज शुरू करेंगे। चलिए देखते हैं question number thirteen. Question number thirteen क्या कह रहा है, x plus three का whole square minus four x plus three. इस क्वेश्चन में माइनस फाइव, इस क्वेश्चन में जो ट्रिक है ये बहुत अच्छी ट्रिक है और ये आपको मैं बताता हूँ, आप इसको देख के कंफ्यूज होने के फुल चांस है, क्योंकि ये आपको फॉर्मूला भी दिखेगा और ये आपको ऐसा लगेगा कि बड़ा इजी है, लेकिन इसको जो सॉल्व करने का तरीका वो ये है कि जब इस तरीके के दो कॉमन चीज़ें आपको दिखाई दें, जैसे ये है x plus three, इधर भी है x plus three, ठीक है। जब कभी भी इस तरह की कॉमन चीज़ें हैं तो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए इसका कोई एक नाम दे दीजिए, ठीक है। जैसे मैं इसका नाम दे दिया y, मतलब मैंने बोला let x plus three is equal to y। अब इसको सॉल्व करिए आसानी से। पता है क्या होगा, अगर आप इसको फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे तो ये और बड़ा हो जाएगा इक्वेशन। जब ये इक्वेशन बड़ा हो गया फिर सॉल्व करने में आपको और तकलीफ होगी, तो बेटर है पहले इसको छोटा करके सॉल्व कर लीजिए और बाद में ये वैल्यू मैं पुट कर दूंगा और फिर उसको सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो ये एक छोटी सी ट्रिक है, ये मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ये एक हमारा ट्रिक था, ठीक। अब इस इक्वेशन को मैं फिर से लिखता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, y square minus four y, ठीक है, ये y हो गया, ये y हो गया, y square minus four y और minus five that is equal to zero, ठीक। ये quadratic इक्वेशन बनी मेरी। अब इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, y square minus five y plus y minus five is equal to zero, ठीक है। और बाद में इन दोनों में से y common लिया तो ये हो जाएगा y minus five, इधर भी हो गया y minus five, और यहाँ पे हम लोग लिख देंगे plus one is equal to zero. तो y plus one और y minus five is equal to zero. अब जब आपकी इक्वेशन थोड़ी सिंप्लीफाई लग रही है आपको, ठीक है, अभी ये देखिए थोड़ा सा ठीक सा दिख रहा है ये इक्वेशन और इस इक्वेशन में देखिए कितना फर्क है, ठीक है। ये जो स्टार बना है इसमें और इसमें, ये थोड़ा सिंपल लग रहा है। अब यहाँ पे आप y की वैल्यू रख दीजिए, तो सब्स्टिट्यूटिंग Substituting the value of y, तो ये क्या हो जाएगा, y plus one means what, y is x plus three, तो ये हो जाएगा x plus three minus five, एक ये बन गया x plus three plus one and that is equal to zero. तो इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा x minus two, ठीक है, plus three minus five minus two, और ये हो जाएगा x plus four is equal to zero. देखा आपने, मैंने इस इक्वेशन को just by applying this trick कैसे इतना सिंपल बना दिया कि देखिए दो लाइन में सॉल्व हो गया ये। ठीक है, आप इसको कोई भी फॉर्मूला रख करके दो लाइन में सॉल्व नहीं कर सकते, ये गारंटी थी। तो बस ये ट्रिक है, जहां कहीं भी भी ये कॉमन दिखाई दे उसको आप कोई एक टर्म मान लीजिए, x y z p q r कुछ भी मान लीजिए, और बाद में उसको सिंप्लीफाई करके फिर वैल्यू पुट करिए। ठीक है, अब बस x minus two is equal to zero, that is x is equal to two, और x plus four is equal to zero, that is x is equal to minus four. Therefore, the answer will be either x is equal to two or minus four, and that is the answer. ठीक है, so this is all about question number thirty.